Welcome back, today we will discuss about row and column spaces of a matrix There are two different ways of finding basis So, this is the importance of row and column space of a matrix ठीक है, तो देखिए, row और column space क्या होता ही हम देख लेते हैं और कैसे कैसे हम लोग आगे इसका use करेंगे ठीक है, row space का, column space का, ठीक है वो आप देखते चलियाईएगा, तो आपको clear हो जाएगा देखिए, सबसे पहले यह देखते हैं कि row और column space होता क्या है सपोज कि यह A मेरा कोई, जो है arbitrary matrix है M cross N का, जैसा कि आपको यहाँ पे दीख रहा है, ठीक है ओभर ए फिल्ड F Then, the rows of A, तो A का जो row होगा वो इस तरीके से दीखेगा R1 ऐसा होगा, ठीक है, R2 ऐसा होगा Like that, RM ऐसा होगा, ठीक है These rows may be viewed as vectors in FN, ठीक है तो इसको हम लोग N tuple में देख रहे हैं तो यह vector of FN है, ठीक है और इसको denote किया जाता है sort में, row लिखेगा SP, तो space होगा A, ठीक है That is, अगर आप इसको लिखेंगा, तो इसको row wise लिखेंगे तो row wise अगर लिखा जाएगा matrix को याद रखिए ठीक है, so that कि हम किसी sub-space को expand कर सकते है तो वो जो space तज़ार करेगा, वो row space होगा ठीक है, row space of A matrix is the sub-space of FN expand by the rows of matrix, ठीक है, वही चीज हो गई similarly, the column space of A, तो column space क्या होगा यह sub-space होगा FN का, धिहान दीजेगा यह sub-space था FN का, चुकि इसमें N elements आ रहे थे जबकि column में M element आएगा, ठीक है, चुकि यह M cross N का matrix है धिहान दीजेगा, तो column में M elements आएगे हर column में, ठीक है, तो यह FN का, जो है FN के sub-space को यह expand करेगा, column ठीक है, तो इस तरीके से जो आप column space त्यार करेंगे, उसको आप इसे denote करेंगे, ठीक है, और अगर आप row से span कराते हैं सब space को, तो row space है, column से कराते हैं, तो column space है, दोनों में क्या फायदा है, यह हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है, column space definitely क्या होगा, row space का transpose होगा, ठीक है, okay, clear है, चलिए, आगे देखिए, next है, एक यहाँ पर छटा सा theorem है, कि row equivalent matrices have the same row space, मतलब के जाहिर सी बात है, कि अगर कोई matrix है, उसमें आप elementary row operation करते हैं, तो जो नया matrix हाएगा, उसको क्या बोलेंगे, उसको नो बोलेंगे, row equivalent matrix, ठीक है, तो कोई भी row operation कीजिए, नया जो भी row equivalent matrix आएगा, उसका row space same रहेगा, यह आपको पहले से पता है, कि transpose करने से matrix का rank change नहीं करता, ठीक है, clear है, तो देखते हैं, इसको हम लोग, तो देखिए, परूफ है, सपोस करते हैं, कि A मेरा कोई matrix है, ठीक है, और B जो है, वो नया matrix है, जो कैसे होता है, obtained by applying one of the following row operation on matrix A, ठीक है, यह दिया हुआ था, ठीक है, A से हम लोगों नया matrix बनाया B, इसका बुस्ता तरीका हो सकता है, ठीक है, यह तो हम क्या किये होंगे, R, I को R, J से exchange कर दिये होंगे, ठीक है, यह यह operation लगाए होंगे, यह तो हम लोग ने replace किया होगा, R, J plus K, R, ठीक है, तो कोई भी operation आपको पता है, इस तरह का elementary operation आप कर सकते है, तो A से आपको नया matrix B में लिया, ठीक है, ठीक है, यह रो of B is a row of A, definitely, और a linear combination of rows of A, इन तीनों case में यही इमको दिख रहा है, कि जो नया matrix मेरा बना है, या तो क्या है, उसमें अभी भी वही row है, जो A में था, और या तो क्या है, A के row का linear combination है, ठीक है, so the row space of B is obtained in the row space of A, ठीक है, तो row space of B, sorry, row space of B is contained in the row space of A, तो definitely, जो row space of B हमको मिला है, ठीक है, तो वो क्या है, वो row space of A में content करेगा, ठीक है, ठीक है, जो कि B के पास में वही element है, जो A के पास में है, ठीक है, on the other hand, we can apply the inverse elementary row operation on B to obtain A, ठीक है, जबके हम inverse elementary operation करेंगे, तो हमको फिर से A मिल लाएगा, तो हमको बोल सकते हैं, so the row space of A is contained in the row space of B, अब दोनों बात आ गए, ठीक है, एक operation करने से हम मेंने साथ यह हुआ, कि B A में content करने लगा, inverse करेंगे तो, A, B में content करने लगेगा, तो consequently, दोनों कर क्या होगा, same row space होगा, ठीक है, यह एक छोटा सा theorem था, जो I hope आपको समझ में आ गया है, ठीक है, चले, अब देखिए, सो समझने के लिए, हम लोगे यहाँ पे एक example देखेंगे, जिससे आपको यह जादा killer हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, क्या है example, यहाँ पे एक example है, theorem 2 लिखा हुआ है, क्या है, क्या है, क्या है, लेट A and B be two row canonical matrices, ठीक है, row canonical matrices का मतलब यही है, क्या है, row elementary operation से त्यार हुआ है, ठीक है, A और B, then A and B, ठीक है, have the same row space, if and only if, they have same non-zero rows, ठीक है, याद रखिए, कि अगर दो matrix है, रो canonical है, याने कि इसमें आप elementary row operation किये हैं, और आप उसको R.E.F. में बदल दिये हैं, row equivalent form में, A को भी और B को भी, ठीक है, तो अगर R.E.F. form में बदल दिये हैं, याद रखिए, वो क्या होगा, वो equal होगा, यह हम लोग देखें गया भी, ठीक है, तो यह result है, proof का ज़रूरत नहीं है, बस यह result को याद रखिए, ठीक है, बहुत helpful है, देखिया, एक example कर रहे हैं, जैसे हैं पर देखिए, मैंने पास में चार vector दिया हुए, भी 1, भी 2, भी 3, भी 4, ठीक है, अचाब 5 vector है, भी 5 भी यह, वी vectors in R4R, ठीक है, real space of 4 dimensional, ओभर real का यह 5 vector है, तो हमको यह बताना है, कि भी 1, भी 2, भी 3, और भी 4, भी 5, ठीक है, यह क्या होगा, show that, मतलब S, अगर आप exit लेते हैं, भी 1, भी 2, भी 3, और T exit लेते हैं, भी 4, भी 5, तो हमको यह दिखाना है, कि sub space, ठीक है, expand by S, equal होगा, sub space, expand by T, ठीक है, यहाँ यही मतलब होता है, क्या मतलब होता है, sub space, sub space of R4, expand by, expand by, ठीक है, क्या, S, equal to, क्या होगा, expand by T होगा, ठीक है, ठीक है, तो T में दो भेक्टर है, तो अब दिखते हैं, इसको देखने का तरीका यह होगा, यहाँ प्रदी के solution किसे किया गया है, there are two ways to show यह, इसको दिखाने का दो तरीका है, ठीक है, एक तो हम जिससे मान लीजे, यह दिखा सकते हैं, कि जो V1, V2, V3 है, वो क्या है, वो linear combination है, किसका, किसका, V1, V2, V3, ठीक है, यह linear combination होगा, V4 और V5 का, या तो हम यह दिखा सकते हैं, ठीक है, तो यह, अगर आप दिखा देते हैं, तभी यह तो हो जाएगा proof, लेकिन यह दिखाना थोड़ा मुश्किल है, बट इस method is not very convenient, तो यह आप बहुत अच्छे से नहीं दिखा सकते हैं, चुकि यहाँ पे lengthy task हो जाएगा यह, ठीक है, इस तरीके से मिलेंगे a-b-na matrix, जिसका row क्या हो कब b1, b2, b3 हो रहा है, चुकि हमको यह देखना है, कि s से जो span हो रहा है, ठीक है, उसमें, उससे जो matrix बनेगा, ठीक है, उसमें non-zero rows कितने आते हैं, ठीक है, किसमें, canonical matrix में, याने, r-e-f, row equivalent form में बदलने के बाद, ठीक है, ठीक है, ठीक पढ़िए, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है, वो equation form बहुत important चीज है, जो देखें, ठीक है, तो that यहां से start करेंगे, ठीक है, a क्या है, matrix है, जिसका row b1, b2, b3 है, और b1 matrix ले लेते हैं, जिसका row क्या है, b4 और b5 है, चुकि दो अलग अलग आपको दे रखा है, इस से span कराना है, तो एक matrix इस से ले लिजी, फिर इस से span कराना है, तो एक matrix इस से ले लिजी, ठीक है, तो पहले हम लोग A लेते हैं, देखें, तो A में मैंने जो matrix लिया है, ठीक है, वो लिया है, भी 1, b2, b3, देखेंगा, यह b1 है, यह b2 है, और b3 है, इसको मैंने row में रखा है, ठीक है यहां पर देखिए यहां पर भी 1 को रखा गया है यह भी 1 है 1, 2, 1, 3, 2 रखे है 2, 4, 1, 2 और भी 3 रखे है 3, 6, 3, 7 अब इसको हमको बदनना है canonical matrix में तो हम यहां पर row transformation करेंगे तो इक हलंड फॉर्म में बदनने के लिए इस one के नीचे हम सबको zero करेंगे ठीक है तो यह operation लगा दीजिए और यह operation लगा दीजिए तो यह आपको यह मिल लाता है ठीक है ना फिर यहां से हमको यह मिल गया तो अब मेरा target यह होगा कि three के नीचे वाला सके यहां दगा दीजिए करना लग्ल भी आपको मिल लगा तो आप दहने कि यहां पर जो हमको जो स्रोब में जो पीपह्त मिला है वह यहां पर मिला है हो यह है और यह रहती इत्ु को सब्सक्राइब हो रहतीग है अफरशे जो नंबर उफीन जीरो हूं रोजगा है इन Canonical Form of Matrix A ठीक है तो matrix A यह जो matrix A है इसका canonical form देखी यही है तो कि यह row equivalent form में आ चुका है ठीक है pivot है पीबोट के निचे सारा ही 0 है तो हम लोग यह देख रहे हैं कि यहाँ पे जो non-0 row है तो एक तो यह non-0 है पहला वाला दूसरा वाला भी non-0 है तो कि तीसरा वाला तो 0 हो गया तो इसमें 2 ही ऐसा non-0 row है ठीक है अब हम लोग B का बात करेंगा तो B में हम लोग जो है सिब दो लेंगे भेक्तर एक लेंगे B4 और एक लेंगे B5 ठीक है अब यहाँ पे फिर सा देखिए यह मेरा आ गया R.E.F. form रो-ecalant form ठीक है यानि canonical form of B तो clear है ओके ठीक है यही पे आप छोड़ सकते थे यही पे भी यहाँ पे भी आप छोड़ सकते थे कोई दिक्ट नहीं है यहाँ पे एक काम और किया गया आप 1 प्लस R.2 किया गया है आप तो कर सकते हैं कोई उससे फरक जाता फरक नहीं पड़ेगा चुकि रो-ecalant form यह आ चुका है ठीक है ना पीवोट्स के form में आ गया है तो कोई खास फरक नहीं पड़ेगा यही पे आप नहीं सकते थे direct क्या कि number of of non zero rows rows in in canonical form ठीक है ऐसे लिखेगा in in canonical form of matrix B यह भी क्या आया यह भी 2 आया क्योंकि इसमें भी जो है दो ही non-zero row है और उसमें भी आपका दो ही non-zero row था ठीक है तो हम लोग जैसे उपर पढ़े थे थियोरम में कि अगर दोनों में non-zero row का संख्या बराबर है canonical form में तो क्या होगा दोनों का space एक ही होगा ठीक है तो non-zero row of the matrices in row canonical form are identical दोनों में एक ही है therefore row space of A is equal to row space of B ठीक है आप बोल सतने है directly कि जो S से span हो रहा है ठीक है सब-space और जो T से span हो रहा है सब-space वो दोनों क्या है एक ही है तो इन दोनों सब-space का dimension अलग-अलग होगा लेकिन यहां पर यह दिखा रहा है कि दोनों सब-space क्या होगा आपका identical होगा अभी जो हम लोग result पढ़े थे उपर में ठीक है उस result से यह बात आ गई है यह जो result पढ़े थे यहां पर कि दोनों सेम होगा अगर दोनों के पास में सेम non-zero rows होंगे ठीक है तो देखिए बहुत कुछ भी हमें वो डिसकस करना है यहां तक जो concept था वो आपको समझ में आ गया है इसको आप note-down कर लिजिए ठीक है इसके बाद क्या question है देख लेते हैं Prove that any vector is the linear इसको आप कर चुक है linear combination वाला इसको बहुत आसान है एक्जाम्पल ठीक है तो इससे आप को आप देख सकते हैं यहां पर आ गया यह सब एक्जाम्पल करना चाहते हैं तो कर लिजेगा मैं बस इसको ऐसे छोड़ दे रहा हूँ कुछ एक्जाम्पल यहां पर दिया हुआ है जो हमें उपर पढ़े तो इसका आप सबढ़ लिए कि रिवीजन है तो रिवीजन के तौर पर आप इसको चाहें तो कर सकते हैं ठीक है उसको आप खुद से देख लिजिएगा ठीक है छोटी चीज़ें करेंगे तो कॉंसर्ट आ ठीक है किलिर है अच्छा अब देखिए यहां पर यह है कि एक फिर कुश्चन यह आ रहा है देखिए यहां पर जिस उपर था वह साही है कि तीन आपको भेक्टर दे रखा है तो आपको यह दिखाना है कि भीवन और भीटू से स्पैन करके जो सब स्पेस तयार होगा और भ जैसे हम लोग बताया थे ठीक है कि एक और तरीका है कि आप भीवन भीटू को इसके लिनर कॉमिनिशन में लिख दीजिए और इसको लिनर कॉमिनिशन में लिख दीजिए तो आपको बात हो जाएगा तो यहां पर देखिए पहले भीवन भीटू को लिखा गया है ठीक है अ इसको आप लिखिएगा भीवन और भीटू के टर्म में ठीक है तो यहाँ पे इस तरीके से हो जाएगा फिर यह तो आप थोड़ा सा होता है तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको यह आ जाएगा यह जो भीवन भीटू भीधरी का है ठीक है इसमें भीवन होगा और भीटू होगा ठीक है याने हम लोग यह देख रहे है कि बीवन भीटू के लिख से करें तो यह आपका इकवल हो जाएगा ठीक है उपर जो तरीका है उससे भी आप बना सकते थे तो यह दिखिए कुछ लेक्चर था ठीक है कुछ इंपोर्टेंट ची कब रो लेते हैं कब कॉलम लेते हैं दोनों में से कब लेने से किसको क्या फाइदा होगा ठीक है वह भी आप देखिएगा ठीक थेंक यू बरी मेंच